नमस्कार, मैं हूं Sachin चौरसिया और अभी हम खड़े हुए हैं raebareli के एक छोटे से गांव में जिसका नाम है बराइन। ये हरचंदपुर ब्लॉक का गांव है और यहाँ पर एक बहुत ही ऐतिहासिक चीज़ आपको देखने को मिलती है, काफ़ी पुरानी उसको कह सकते हैं, जिसको bavanmohdi का पुल जाना जाता है और ये काफ़ी फेमस है हमारे हरचंदपुर ब्लॉक में। और इसके साथ साथ ये देखिए हरे भरे खेत आपको नज़र आएंगे यहाँ पर। और ये जो सड़क आप देख रहे हैं ये एक हिलालगंज गांव पड़ता है आगे, तो वहाँ पे जाती है। तो चलिए आपको दिखा दें बैक कैमरे से यहाँ के कुछ शानदार नज़ारे। तो वो सामने है छोटा सा गांव बराइन और ये सड़क जाती है इसी गांव के बगल से। बगल में आप देख सकते हैं ये है bavanmohdi का पुल। इससे पहले भी हम यहाँ पर काफ़ी वीडियो बना चुके हैं, लेकिन हमने सोचा कि आज आपको यहाँ के कुछ अपडेट्स देते हैं। और ये पूरा bavanmohdi का पुल है। इसकी खासियत ये है कि इसके ऊपर से नाली निकलती है जो कि काफ़ी पुरानी है, तो उसी से पानी इस पार से उस पार आता है। ये जो सामने आप bavanmohdi का पुल देख रहे हैं इसको करीबन 50 साल पहले बनाया गया था और ये हरचंदपुर ब्लॉक की शान है। काफ़ी लोग यहाँ पर आते हैं दूर दूर से देखने के लिए। खासियत यही है कि इसके ऊपर से नाली गुजरती है और उसी से पानी गुजरता है छोटे-छोटे गाँवों के लिए। और किसी समय में इसमें काफ़ी बलुई मिट्टी के कारण यहाँ पर काफ़ी ढलान थी, तो उस वजह से ये नाली बनाई गई थी। लेकिन ये bavanmohdi हैं इस पुल के अंदर, इसी वजह से इसका नाम bavanmohdi हो गया है। और यहाँ पर देखिए ये शायद आलू की खेती है और ये आलू की पेड़ लगे हुए हैं, क्योंकि यहाँ पर आपको बता दें कि हिलालगंज की तरफ बलुई मिट्टी ज़्यादा देखने को मिलती है, तो यहाँ पर आपको तरबूज, आलू ऐसी खेती आपको ज़्यादा देखने को मिलेगी। और काफ़ी अच्छा लगता है गांव की तरफ हम जब भी जाते हैं। तो अभी हम चलते हैं और पास से आपको दिखाते हैं ये पुल। और ये अभी खेतों के बगल में जो मीडिया बनी होती है इसी से हम चल रहे हैं। बगल में आलू का खेत है, ये गेहूं का खेत है। तो गांव की तरफ आप जब भी आते हैं तो काफ़ी अच्छा लगता है। और वैसे तो बहुत सारे लोग हैं जो कि सिटी में रहते हैं, कभी कदार ही गांव में आना रहता है। तो ऐसी चीज़ें आपको हमारे वीडियो के माध्यम से ज़रूर घर बैठे देखने को मिलती रहती हैं। और अब तो हमने ये चैनल को मीडिया में कन्वर्ट कर दिया है, तो आपको ख़बरों के साथ साथ ऐसी खूबसूरत वीडियो ज़रूर देखने को मिलती रहेंगी। ये रहा दोस्तों bavanmohdi का पुल और यहाँ पे ये फ्लैग भी बनाया गया है, तो काफ़ी अच्छा लग रहा है। और बगल में ये बराइन गांव है छोटा सा। तो यहाँ पर हम काफ़ी बार आ चुके हैं और बीच-बीच में अपडेट यहाँ का आपको हम देते रहते हैं। और चारों तरफ आपको खेत नज़र आते हैं। और ये है bavanmohdi का पुल।